बस्पा प्रत्याशी जुनेद मिया ने प्रैसवार्ता कर विपक्ष पर लगाए गंभीर आरोप। यूपी में 2022 का चुनावी विगुल बजते ही प्रत्याशी कही विकास की वात कर रहे है तो कही एक दूसरे पर आरोप लगा कर जनता का दिल जीतने की कोशिश कर रहे है बह आज एटा जनपद की अली गंज विधान सभा एक सो तीन के बस्पा प्रत्याशी साउध अली उर्फ जुनेद मिया ने प्रैसवार्ता कर उन्होंने अपनी नेता बहन कु मायावती जी का आभार जताते करते हुए कहा कि हम और लोगों तरह नहीं है जो अपनी एक जाती को लेकर चुनाव लग रहे हैं हम सभी को साथ लेकर चुनाव लदेगे लोग 2012 से 2017 तक का समय लोग भूले नहीं है एटा उत्तर प्रदेश से राजेश गुपता की रिपोर्ट देखते रहे हैं आपका अपना चैनल आंचलिक खबरे अपनों की खबर आप तक मीडिया के लोग, इलेक्रोनिक मीडिया, सोचल मीडिया पर आक्टिव वाले यूट्यूबर्स और पत्रकार बंदूं आप सबका बहुत बहुत धन्दवाद आने के लिए जैसा की आपको जानकारी हुई है कि कल की सूची में आदनिये हमारी निता बेहन कुमारी मायोती जी ने सूची जारी की है, उसमें एक सो अलीग इस तीन विदान सभा पर चुनाओ लड़ने का इदायत की जिम्मेदारी मुझे दी है कि सबसे पहले तो मैं बहुत बड़ा उनका शुक्र उखजार हूँ कि उन्होंने मुझे इस लाइक समझा उनका प्रतिनित कर सकूँ जैसा कि आप लोगों पता है कि नोटिफिकिशन जारी हो चुका है तो कल 28 तारीक को मैं अपने समर्थकों के साथ जो लोग भी हैं जो कोविट नियम का पालन करते हुए और आचारसाइता का पालन करते हुए हम लोग जाके पर्चा भरेंगे हम लोग चार-पांच मुद्दों हैं अली गंच के जिसके चुनाव रड़ेंगे एक कैंडिडेट समाजवादी पार्टी के हैं जो एक जात को स्पेसिफिक मान के चुनाव लड़ रहे हैं वो चुनाव जो लड़ रहे हैं उनसे दोहजार पारा से सत्रा के बीच लोग उनका अत्याचार कैसे भूल सकते हैं जो अत्याचार उन्होंने तमाम लोगों के उपर किया वो जिस समाज से तालोक रखते हैं उस समाज के लोगों का भी जितना उत्पीरन दोहजार बारा से सत्तरा के बीच हुआ वो कभी नहीं हो सकता था तमाम लोग जेल गए हम लोग छेतर में हैं हमारे मुक्य मुद्दे जो है मैं छेतर में जन्मुद्दों के साथ जाँगा वो आपके माद्यम से मैं जनता से शेयर करना चाहता हूँ, जनता साजा करना चाहता हूँ, वो मुद्बे हैं जैसी जिसकी हिस्सेदारी वैसी उसकी भागेदारी, अगर मैं विधायक हो जाता हूँ आपके आशिरवात से यहां से, तो एक शाक के ब्लॉक प्रमुक होगा, त और अगर में लोदी समाज बुलाग प्रमुक होगा तो जिला पंचायत सदत से यादव होगा अगर एक नगरपालिका या नगरपंचायत औरियत्फ थाकर समाच से पुर्छ समाच से भी तो एक समात सुछ हम नेता तब तक नहीं कहला जा सकते जब तक हम झाल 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 झाल